नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं india tv, आपके साथ मैं हूँ ज्योत्सना पाटनी। देश को झकझोर देने वाले गुजरात के मोरबी हादसे में रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है और अब अपने अंतिम दौर में पहुँच चुका है। गुजरात के गृहमंत्री हर्ष सांघवी ने 132 मौत की पुष्टि की है। ब्रिज का मेंटेनेंस देखने वाली कंपनी पर केस दर्ज कर लिया है और गैर इरादतन हत्या का मुकदमा इनके खिलाफ दर्ज हुआ है। IPC की धारा 304, 308 और 114 के तहत एफआईआर दर्ज कर जाँच मामले में शुरू कर दी गई है। मुख्यमंत्री के आदेश पर जाँच के लिए एक हाई लेवल कमेटी का भी गठन किया गया है, जिसने मामले की जाँच शुरू कर दी है। यह हाई लेवल कमेटी रात में ही मोरबी पहुँच चुकी थी और इस कमेटी की तरफ से जाँच की कार्रवाई को शुरू भी कर दिया गया है। हादसा कल शाम साढ़े छह बजे का बताया जा रहा है। मच्छू नदी के ऊपर बना एक साल पुराना ये सस्पेंशन ब्रिज ओवरलोड होने की वजह से टूट गया। तीन सौ भी से भी ज्यादा लोग नदी में गिर गए। हादसा होते ही अफरा तफरी का माहौल जाहिर सी बात है वहां पर होगा, हुआ होगा। और रेस्क्यू ऑपरेशन जैसे ही शुरू हुआ, लोगों को बचाने का सिलसिला शुरू हुआ। और देखिए किस तरह से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के साथ साथ आर्मी के जवान, एयरफोर्स के जवान, नेवी भी रात भर रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी रही। बचाव कार्य को पूरी जोर तरीके से किया जा रहा था। 130 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, ये आधिकारिक आंकड़ा अब तक सामने आया है। कई लोगों के घायल होने की भी जानकारी है। 170 ऐसे लोग हैं जिनका रेस्क्यू किया गया है। हादसे की वजह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अहमदाबाद में होने वाला अपना रोड शो रद्द कर दिया है। और इस वक्त अगर यहां मोरबी की बात की जाए तो अंतिम चरण में रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। हर उस व्यक्ति को ढूँढने की कोशिश की जा रही है जो मच्छू नदी में है। मच्छू नदी पर बना ये पुल छह महीने से हालाँकि बंद था। रेनोवेशन के काम की बात बताई जा रही है कि इसमें रेनोवेशन का काम चल रहा था, इसलिए छह महीने तक ये बंद रहा। छह महीने तक इसमें रेनोवेशन का काम चला और 25 अक्टूबर से पुल फिर से लोगों के लिए खोल दिया गया था। रविवार को छुट्टी का दिन होने की वजह से बड़ी संख्या में लोग ब्रिज पर पहुँचे। पुल की कैपेसिटी 100 लोगों की बताई जा रही है और ये बहुत ध्यान देने वाली बात है, लेकिन 100 लोगों की कैपेसिटी से ज्यादा लोग इस पुल पर सवार थे। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक 500 से ज्यादा लोग एक वक्त पर इस पुल में मौजूद थे और पुल उन लोगों का वजन नहीं उठा पाया और यही कारण रहा कि वो टूट गया। और ना सिर्फ 500 लोग उस पुल पर थे बल्कि मस्ती कर रहे थे। पुल के सस्पेंशन को हिलाने की कोशिश भी उनकी तरफ से की जा रही थी और यही हादसे का कारण भी रहा। यह हादसा कैसे हुआ, हादसे के बाद क्या-क्या हुआ, एक एक तस्वीर हम आपको सिलसिलेवार तरीके से दिखाएँगे, समझाएँगे और साथ ही बात उस सवाल पर भी होगी जो लापरवाही से जुड़ा हुआ है, क्योंकि बहुत बड़ी लापरवाही हुई है। ये देखिए, ये आप वो पूरा पुल देख रहे हैं, ये केबल से कनेक्टेड पुल है और एक चालीस साल ये पुल पुराना बताया जा रहा है। आपको बता दें कि एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक ऊपर केबल से सरिये की ये पूरा ब्रिज कनेक्टेड था और नीचे लोहे की ये चादर आपको पूरी नजर आ रही है और उसको सपोर्ट देने के लिए स्टैंड्स लगे हुए हैं। और जब 100 की कैपेसिटी वाले इस पुल में अचानक से 500 लोग आ गए और ना सिर्फ वो इस पुल पर चल रहे थे बल्कि पुल को हिला भी रहे थे। पुल क्योंकि हल्का है तो ऐसे में जब उसे हिला रहे थे तो उसी दौरान ये उस लोड को और उस आ, जो उनकी तरफ से पुल को हिलाया जा रहा था उसको ये सह नहीं पाया और अचानक से पुल टूट कर नीचे मुड़ गया। देखिए यहाँ पे आपको तस्वीरों में नजर आ रहा होगा, ये पुल का हिस्सा है जो टूटकर नीचे नदी में गिरा और सिर्फ ये टूटकर नीचे नदी में नहीं गिरा, ये टूटकर मुड़ गया, जिस कारण ज्यादा लोग इस हादसे के शिकार हुए हैं। हालांकि प्रत्यक्षदर्शियों की अगर बात की जाए, देखिए आप देख सकते हैं कि नदी है ये नीचे और पूरा का पूरा पुल का एक हिस्सा नदी में समा गया है तो दूसरा हिस्सा मुड़कर नदी में चला गया है। और बताया जा रहा है कि नदी का कुछ इलाका ऐसा भी है जहां पर दलदल है और हो सकता है कि लोग वहां पर फंसे हों, इसलिए अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। ये एक और तस्वीर आप देख रहे हैं, यही मैं आपको बता रही थी। देखिए पुल का ये एक छोर है जो टूट गया और उसके बाद ऐसे अंदर की तरफ मुड़ गया और सीधे ये नदी के अंदर ये हिस्सा चला गया और दूसरा हिस्सा भी जो है वो भी दूसरी तरफ से नदी के अंदर चला गया। और ये देखिए लगातार आपको दिखा रहे हैं, ये ये वही हिस्सा है, अब सेंटर से नहीं टूटा, ये थोड़ा सा साइड से टूटा और टूट के देखिए किस तरह से ये पुल मुड़ गया है। अब इसके मुड़ने का कारण ये है कि जनरली जो इस तरह से हैंगिंग सस्पेंशन और केबल वाले ब्रिजेस होते हैं वो हल्के होते हैं, उनमें नीचे की शीट जो होती है वो हल्की होती है ताकि वो फ्लोट कर सके, बहुत ज़्यादा वजन उन पर ना पड़े, इसलिए ऐसे पुलों की कैपेसिटी भी कम होती है। और यही कारण रहा कि जब एकदम से 500 की संख्या में लोग इस पुल में चढ़ गए तो ये पुल पूरी तरह से मुड़ गया। अब ये तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, पुल की जाली में कई लोग फंसे हुए भी आपको इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। देखिए ये पुल की जाली है, इसमें भी कई लोग फंसे हुए हैं और कुछ तो ऐसे भी लोग थे जिनको चोट लगी थी, लेकिन उन हालातों में भी दूसरों को बचाने की कोशिश कर रहे थे। जैसे ये पुल टूटा तो जो बीच के लोग हैं जहां से पुल टूटा होगा वो सीधे नीचे नदी में गए और जो आसपास साइड में पुल के लोग थे उन्होंने जैसे तैसे अपनी जान बचाई। देखिए जालियों को पकड़ रखा है, जालियों के सहारे उन्होंने अपनी जान बचाई और अब ऐसे ही जाली पकड़ के ये लोग ऊपर आने की कोशिश भी कर रहे थे। लेकिन इसी दौरान देखिए जो आसपास लोग फंसे हुए हैं, ये ये व्यक्ति हैं, आप इन्हें देख रहे हैं, इनके बगल में एक महिला फंसी हुई है, वो एक हाथ से जाली पकड़े हुए हैं, दूसरे हाथ से उन महिला को भी बचा रहे हैं ताकि उन्हें भी जाली का सपोर्ट मिल सके और वो भी चढ़कर सुरक्षित ऊपर जा सके। पीछे आपको और लोग नजर आ रहे हैं, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने जाली पकड़ के और जब रेस्क्यू टीम वहां पर मौके पर पहुंची तो उनकी मदद से अपनी जिंदगियों को बचाया है। लेकिन दुखद बात यह है कि लगभग 130 से ज्यादा लोग इस दर्दनाक हादसे में अपनी जान गंवा चुके हैं। 177 से ज्यादा लोगों का रेस्क्यू अभी तक हो चुका है और संभावना ये जताई जा रही है कि क्योंकि नदी की बात की जाए तो कुछ इलाका ऐसा नदी का है जहां पर दलदल है, थोड़ी सी मिट्टी है और धंसने वाला इलाका है, तो वहां पर भी कुछ लोगों के फंसे होने की संभावना हो सकती है। ऐसे में हर संभव, हर मुमकिन कोशिश की जा रही है उन लोगों को ढूंढा जाए ताकि उनकी जिंदगी को भी बचाया जा सके। गृह मंत्री की बात की जाए, वो लगातार मौके पर मौजूद हैं, हर एक तस्वीर का और हर एक रेस्क्यू ऑपरेशन का वो अपडेट ले रहे हैं, जायजा ले रहे हैं। इसके अलावा अगर मुख्यमंत्री की बात की जाए तो वो भी इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन पर नजर बनाए हुए हैं। और सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि पूरी रात ये रेस्क्यू ऑपरेशन चला है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें मौके पर तैनात हैं। इसके अलावा एयरफोर्स के जो जवान हैं, एयरफोर्स के कॉलम्स, एयरफोर्स की टुकड़ियां रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई हैं। साथ ही सेना और नेवी के जो लोग हैं वो भी अमित इस रेस्क्यू ऑपरेशन में लगातार।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।